Hello friends, welcome to DC training Pratapgarh, Uttar Pradesh. दोस्तों, वृद्धों के सम्मान के लिए, वृद्धावस्था में उनकी देखभाल के लिए और उनके प्रति आत्मीय भाव विकसित करने के लिए बहुत ही ज़रूरी हो जाता है कि शिक्षा में वृद्धों के प्रति सम्मान का भाव दोस्तों पैदा हो। शिक्षक होने के नाते, गुरु होने के नाते शिक्षक अपने बच्चों को, अपने विद्यार्थियों को ये बताएँ कि अपने बीच में जो बड़े बूढ़े हैं, जो बुजुर्ग हैं, उन्हें आपकी बेहद आवश्यकता है, उनके प्रति आपको कैसे व्यवहार रखने होते हैं। तो दोस्तों बड़ी बात है, हमारे स्कूल शिक्षा महानिदेशक ने 1 अक्टूबर को उत्तर प्रदेश के परिषदीय प्राथमिक एवं उच्च प्राथमिक विद्यालयों में 1 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय वृद्ध दिवस के रूप में दोस्तों मनाने का फैसला किया है। इस दौरान जो भी हमारे शिक्षक भाई बहन बच्चों को ई पाठशाला के माध्यम से, ऑनलाइन क्लासेस के माध्यम से उनको पढ़ाते हैं, उन्हें एक प्लेज बच्चों के माध्यम से एक प्लेज दोस्तों लेनी होगी। तो उस प्लेस का हम प्रारूप भी बताएंगे, क्या प्रतिज्ञा आपको लेनी है। उसके साथ साथ हम स्कूल शिक्षा महानिदेशक का लेटर भी आपको दोस्तों दिखाएंगे कि ये लेटर क्या है और इसमें क्या निर्देशित किया गया है। दोस्तों ये लेटर है महानिदेशक स्कूल शिक्षा एवं राज्य परियोजना निदेशक कार्यालय, समग्र शिक्षा विद्या भवन निशातगंज लखनऊ, प्रेषक महानिदेशक स्कूल शिक्षा उत्तर प्रदेश लखनऊ, सेवा में जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी समस्त जनपद उत्तर प्रदेश, पत्रांक सर्व शिक्षा नियोजन HelpAge India oblique four six five three oblique two zero two zero dash two one दिनांक 25 सितंबर 2020। विषय एक दिनांक 1 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय वृद्ध दिवस मनाए जाने के संबंध में महोदय महोदया, उपर्युक्त विषयक हेल्पेज इंडिया उत्तर प्रदेश में रेफरेंस नंबर एच आई यानी HelpAge India oblique save oblique three zero eight oblique two zero two zero दिनांक 17 सितंबर 2020 के साथ बुजुर्गों के सम्मान एवं देखभाल हेतु प्रतिज्ञा प्रेषित की गई छायाप्रत संलग्न। विदित है कि 1 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय वृद्ध दिवस के रूप में मनाया जाता है। इस संबंध में विद्यालय के छात्र छात्राओं को अपने वरिष्ठ नागरिकों के साथ, जी हाँ दोस्तों, जो हमारे बच्चे पढ़ते हैं उनको अपने वरिष्ठ नागरिकों के स्वास्थ्य की देखभाल, उनकी सामाजिक सुरक्षा तथा बुजुर्गों के सम्मान करने एवं उनकी सहायता करने में तत्पर रहें, इसके लिए विद्यार्थियों को जागरूक किया जाए। अतः आपको निर्देशित किया जाता है कि विद्यालयों के छात्र छात्राओं को अंतर्राष्ट्रीय वृद्ध दिवस के रूप में मनाए जाने के लिए संचालित की जा रही ई पाठशाला के माध्यम से दिनांक 1 अक्टूबर 2020 को विद्यालय के छात्र छात्राओं को प्रतिज्ञा लेने हेतु प्रेरित करने का कष्ट करें। तो शिक्षकों को ये इंस्पायर करना, ये मोटिवेट करना है बच्चों को कि वो उनके साथ एक प्लेज, एक प्रतिज्ञा लें, जिसमें ये बात का ध्यान रखें कि उनको अपने बीच में रह रहे बड़े बूढ़े बुजुर्गों का क्या करना है, केयर करना है। ये दोस्तों लेटर रहा विजय किरण आनंद जी का, आप महानिदेशक स्कूल शिक्षा हैं। आगे चलते हैं दोस्तों, हम आते हैं HelpAge help age India fighting isolation poverty neglect, Mrs Renuka Kumar I S additional chief secretary government of Uttar Pradesh, subject UN international day for older persons. Dear ma'am, greetings from help age India. Help Age India is a pan India charity working for the care and cause of the elderly. Established and registered in 1978, Help Age India caters to more than 2 million senior citizens every year through its programs executed directly and through partner NGOs. We work in the areas of healthcare, livelihood support, residential care, disaster um, mitigation, social security, and rights of poor elderly. The work of HelpAge is governed by three core values of rights, relief, and resources. You may be aware that worldwide October 1 is celebrated as UN International Day for Older Persons, and HelpAge India has developed a pledge in favor of senior citizens of our society. Copy enclosed for ready reference. Last year, you very kindly had issued a letter to Education Department to administer the pledge in school assembly on 1st October. We shall be grateful if the attached pledge gets administered by all students and staff members during online classes through your special communication in all the educational institutions on 1st October 2020 on the occasion of UN International Day for Older Persons. Later on, the pledge can also, also be administered regularly as it would remind the students to respect and care their seniors, hoping your positive response for this initiative. तो दोस्तों ए के सिंह साहब हैं, director and state head Uttar Pradesh. Mobile number भी आपका दिया गया है। इसके लिए कहा गया है कि ऑनलाइन क्लासेस शिक्षक शिक्षक बच्चों का ले रहे हैं और ये प्लेज शिक्षक बच्चों के साथ बिल्कुल बच्चों को बताएंगे और शिक्षक के साथ बच्चे इस प्लेस को लेंगे। अब प्लेस क्या है? हेल्पेज इंडिया संघर्ष हमारा तन्हाई से, गरीबी से, उपेक्षा से। बुजुर्गों को सुरक्षित, स्वस्थ, व्यस्त, तन्यक, स्वतंत्र एवं प्रसन्न रहने में मदद देने के लिए मैं प्रतिज्ञा करता करती हूँ कि बुजुर्गों से आदर एवं प्रेम से व्यवहार करूँगा करूँगी, उन्हें उपेक्षा एवं दुर्व्यवहार से बचाऊंगा बचाऊंगी, उनके साथ हमेशा समय बिताऊंगा बिताऊंगी जिससे वे अकेले और परिवार से अलग ना महसूस करें।
उस समय उनकी देखभाल करूंगा, करूंगी जब वह स्वयं अपनी देखभाल करने में असमर्थ होंगे। उनको स्वतंत्र एवं आत्मनिर्भर होने में मदद करूंगा, करूंगी। तन और मन से स्वस्थ रहने में मदद करूंगा, करूंगी। सक्रिय एवं व्यस्त रहने में सहायता प्रदान करूंगा, करूंगी। उनको अपने जीवन का उद्देश्य विकसित करने में मदद करूंगा, करूंगी। मन, वचन और कर्म से अपने बड़ों, माता पिता, दादा दादी एवं नाना नानी के प्रति सदैव कृतज्ञ रहूंगा, रहूंगी। तो दोस्तों ये प्लेज है, ये प्रतिज्ञा है जिसे शिक्षक बच्चों को बिल्कुल कराएंगे ताकि बच्चों के मन में आत्मीय भाव अपने बड़े बुजुर्गों, दादा दादी, नाना नानी के प्रति विकसित हो सके। राष्ट्रीय स्तर पर वरिष्ठ जनों की सेवा एवं सुरक्षा हेतु ये हेल्पेज इंडिया दोस्तों समर्पित है। और यही बात HelpAge India fighting isolation, poverty, neglect, helping elders stay safe, healthy, engaged, resilient, independent and happy. और यहाँ इंग्लिश में वही प्लेज है, I pledge to treat elders with respect and love, to protect them from abuse and neglect, to spend time with them so they don't feel lonely or isolated, to look after them when they are unable to do so themselves, to help them stay healthy in both mind and body, to help them become independent, to help them become active and engaged, to help them develop a purpose in life, to express in words, actions and deeds my gratitude towards them. Working nationwide for the cause and care of the elderly. तो दोस्तों ये पूरा का पूरा प्रतिज्ञा है। ये वीडियो, ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छा लगा होगा, ऐसा आशा ही नहीं, विश्वास है। तो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ एक लाइक करें, चैनल पे कमेंट करें। लेकिन अगर आप डीसी ट्रेनिंग प्रतापगढ़ उत्तर प्रदेश के इस खूबसूरत यूट्यूब चैनल पर नए हैं, पहली बार विजिट करें, प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें। जब भी आप सब्सक्राइब बटन प्रेस करते हैं, बराबर से एक बेल आइकन आता है, उसे प्रेस करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching and listening. This is Ajay Prakash Dubey signing off.